सर्गुचो के मणीपूर थानाश्वेत्र के 60 बार गाउ में पतनी की हत्या के मामले में फरायर चुल रहे हैं आरोपी को पूलसने गिरफदार कर लिया है आरोपी ने पतनी की हत्या कर घर के पीछे ही उसे तफन कर दिया नाबालेक बेट्वे ने पेता के खिलाफ शिकार तेज कर आई थी जिसके बाद पोलिस ने कब्र खुद्वाकर शव को बरामत किया उसको हमने मोरगा से गृपतार करने में सफलता प्राप की है संतोस्टोप को जो इसका ही पती था और आपसी घरेलू विवाद के खारान उसे फावडे से इसने मार दिया था मारने के पश्चाच जो है अपनी पत्नी की बाडी को उसने पीछे खली हान ले वहाँ पर तखना दिया था बाद में उनकी बाडी जो दिखी जब उसका पैर बाहर निकला हुआ था तब पता चला और उस अधार पर इसकी लगातार पता तलास की जा रही थी और घटना में प्रव्यूक के जो फावडा है उसे भी जब तक कर लिया गया है और मामले में आरोपी को गिरपतार करके आजमानी नियाले के समग से पेश किया गया